नमस्कार मेनिहा जोशी आप देख रहे हैं The Fact to India राजस्तान में विधायकों की बाड़ा बंदी हुई या नहीं ये अब तक साफ नहीं हो सका है विधायक ललित मीना के पिता हीमराज मीना की ओर से लगाय गए आरोपों का विधायक कमर लाल मीना ने खंडन भी कर दिया है उन्होंने आरोप लगाया की हीमराज मीना को मेरी जीत पच नहीं रही हैं क्योंकि वह अपने बेटे को आगे बढ़ाना चाते हैं गुरुवार को राजस्तान की राजनीती में वसंद्राराज के अलावा सबसे जादा चर्चा विधायकों की बाड़ा बंदी की रही एक विधायक की पिता की ओर से सांसत दुशंत पर भी आरोप लगाये जाने के बाद मामला तूल पकड रहा है दरसल गुरुवार सुभे राजस्तान में साथ विधायकों को एक होटल में रुकवानी की जानकारे के बाद हंगामा मच गया ये आरोप इनही साथ विधायकों में शामिल ललित मिना के पिता हिमराज मिना ने लगाया था हालांकि ये आरोप सच था या नहीं इसके पुस्टी नहीं हो सकी। देशाम इन साथ विधायकों में शामिल दूसरे विधायक ने ललित मीना और हेमराश मीना पर ही आरोप लगा दिये। अन्ता विधायक कमरलाल मिना ने यहां तक कहे डाला कि ललित मिना के पिता मेरी जीत को पचा नहीं पा रहे हैं इसलिए वे इस तरह की बात कर रहे हैं खुद रुके या रोका गया ये सवाल अभी तक बना हुआ है क्योंकि विधायक ललित मीना के पिता हिमराज मीना ने आरोप लगाया था कि होटल में साथ विधायकों को जबरन रोका गया है लेकिन विधायक कमरलाल मीना ने दावा किया है कि विधायक अपनी मर्जी से रुके थे बाड़ा बंदी को लेकर हंगामा होने के बाद विधायक कमरलाल मीना ने बताया कि हम वसंद्रा राजी के जिले से हैं इसलिए उन्हें अपना नेता मानते हैं हिमराज मीना अपने बेटे की राजनीती को चमकाने के लिए इस तरहे का जूटा आरोप लगा रहे हैं मेरा और ललित मीना का इलाका एक ही है इसलिए मुझे दबाने का प्रयास किया जा रहा है दुशन सिंग का इस मामले में कोई लेना देना नहीं है ये कहना है कमरलाल मीना ने और उन्होंने बताया कि जीत के बाद सभी विधायक वहाँ थे देर रात धाई बजे 30-35 लोग ललित मीना को लेने के लिए आए उन्हें पैचानते नहीं थे इसलिए ललित मीना को उनके साथ जाने नहीं दिया जब उनके पिता हिमराज मीना आए तो ललित को जाने दिया मारपीट और हात पाई की कोई बात नहीं हुई मेरा दुशंद सिंका ललित मीना और हिमराज मीना का फोन जाचा जाए ये कहना है कमर लाल मीना का मैं नारको टेस्ट के लिए भी तयार हूँ विधायक कमर लाल मिना ने कहा कि मैं नार्को टेस्ट के लिए भी तयार हूँ उन्होंने कहा कि मेरी राजनिती वसंद्रा राजे की देख रेक में शुरू हुई है मैं ये चाहता हूँ कि वसंद्रा राजे सीम बने लेकिन अगर संगठन किसी और को मुख्य मंतरी बनाता है तो वसंद्रा राजे जी खुद उनका समर्थन करेंगी उन्होंने कहा कि बाड़ाबंदी की बात तो पूरी तरह से बे बुनियाद है यदि इसमें किसी तरह की सच्चाई होती तो विधायकों के फोन बंध होते और उन्हें शेहर से भार ले जाया जाता ऐसी अपडेट्स के लिए बने रहें दफेक्ट इंडिया के साथ मैं निहा जोशी